अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग अच्छे से होंगे। एक बार फिर से welcome jk information update में। मैं हूं आपका होस्ट इरफान। आज मैं एक लेटेस्ट अपडेट लेके आया हूं आपके सामने यूजीसी नेट के रिलेटेड। उसके जो एग्जामिनेशन डेट है वो आउट हो चुके हैं 2021 सेशन के लिए। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा UGC NET national eligibility test जो है होता है यूजीसी नेट, उसका जो exam Dates है वो आउट हो चुके हैं 2021 सेशन। मैं आपको बताऊंगा कि कब से exam स्टार्ट होने वाला है और क्या Eligibility क्राइटेरिया है इसके लिए, वो हम आगे वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जिसने भी अभी तक यूट्यूब चैनल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल रखें ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड होगा चैनल पे उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले सबसे पहले आप रिसीव करोगे। हर कोई नोटिफिकेशन, चाहे वो JKSSB job related notification हो, चाहे वो बैंक जॉब रिलेटेड नोटिफिकेशन हो, चाहे वो MCQ related JKSSB class fourth related हो या कोई भी जॉब रिलेटेड सिलेबस रिलेटेड हो, वो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप रिसीव करोगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब ना करना सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर ऑल रखें। और जो और एक चीज़, जो अगर कोई भी आ, कुछ भी हो मुझे कमेंट सेक्शन में बोलना क्या रिलेटेड इसके लिए कोई सिलेबस या कुछ भी अगर आपको चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए और लाइक एक ज़रूर कीजिए। चलो आज का वीडियो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। आपको पता है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो है UGC NET national eligibility test जो है उसका जो लेकिन एक कोविड नाइन्टीन की वजह से उसका जो exam date है वो डिले कर दिया गया था कर दिया गया था। ये साल में दो बार लिए जाते हैं, जून सेशन और दिसंबर सेशन में। जून सेशन का जो हुआ था वो नहीं हुआ ड्यू टू कोविड नाइन्टीन की वजह से, वो फिर सितंबर में लिया गया था। अब जो दिसंबर सेशन है अभी इसको डिले कर दिया गया है। अब जो अब जो नया सेशन होगा वो मैं आपको बताऊंगा कि कब से वो exam date स्टार्ट होने। अब देख सकते हो यहाँ पे National Testing Agency NTA will conduct the UGC NET exam for Junior Research Fellowship and Eligibility for Assistant Professor from May 2 to 17 May 2021. दो मई से सेवनटीन मई तक exam रहने रहेगा यूजीसी नेट का। अब देख सकते हो यहाँ पे Eligibility फॉर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए होता है ये exam. ये दो मई से स्टार्ट होगा, तो सेवनटीन मई तक रहेगा ये exam. और एक चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हो, union minister union education minister Ramesh Pokhriyal said on Twitter. जो यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर है, है रमेश पोखरियाल, उसने एक स्टेटमेंट दिया है, उसमें उसने कहा कि जो यूजीसी NET EXAM होने वाला है वो सेवेंटी सेकंड मई से सेवनटीन मई तक रहेगा, सेकंड मई से वो स्टार्ट होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो National Testing Agency will conduct next UGC NET exam of junior research fellowship and eligibility for the assistant professor on two three four five six ten twelve thirteen fourteen and seventeen में। इन डेटों में आपका exam कंडक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो एक एक लेटेस्ट इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, यहाँ पे लेटेस्ट न्यूज़ है जो रिसर्च फेलोशिप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए exam कंडक्ट करते हैं यूजीसी नेट, तो वो इन डेटों में आपको लिया जाएगा, two three five six seven ten eleven twelve fourteen and seventeen. तो जो भी इसके लिए एलिजिबल है, जिसने भी फॉर्म, जो भी फॉर्म इसके लिए भरेगा तो वो ज़रूर प्रिपेयर करे अपने आप को। The examination will be conducted in a computer based mode. ये कंप्यूटर बेस्ड मोड होता है, CBT mode. Candidates who wish to appear the UGC NET examination 2021 can check the norm information bulletin which will be held available in the agency official website and from Tuesday. अगर कोई भी आपको नोटिफिकेशन चाहिए यूजीसी नेट रिगार्डिंग तो आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हो, वहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन आप रिसीव कर सकते हो। तो आपका फिर exam twenty two February two मई से स्टार्ट होने वाला है। तो बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ एंड प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल रखिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।